हेलो दोस्तों, मैं हूँ ममता, आपका स्वागत है mamata@kitchen में। आज मैं आपके लिए लाई हूँ sabse Aasan और सुपर tasty arhar dal की recipe. तो आइए recipe को शुरू करते हैं। मैंने डेढ़ ग्लास पानी लिया है, उसमें एक कटोरी दाल लिया है, चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और एक छोटा सा कटा हुआ टमाटर, आठ दस greenchilli उसे डाल देंगे। अच्छी तरह से उसे मिक्स करेंगे। फिर कवर बंद करके दो सीटी आने तक पकाएंगे। अगर छोटे बच्चे खाएंगे तो greenchilli को आप स्किप कर सकते हैं। हमारा दो सीटी हो गया है। फिर उसे ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद उसे खोलेंगे कि हमारा दाल परफेक्ट बना कि नहीं। देखिए पूरा परफेक्ट बना है। तो आइए हम तड़का लगाते हैं। मैंने पैन गरम कर लिया है, उसमें दो बड़े चम्मच तेल डाला है। तेल गरम होने के बाद एक चम्मच punch Putan, दो redchilli डाल देंगे। फिर उसे चड़कने देंगे। चड़कने के बाद कूटा हुआ लहसुन को डाल देंगे। फिर उसमें थोड़ा सा kadi patta, एक कटा हुआ प्याज को डाल देंगे। फिर अच्छी तरह से उसे ब्राउन कलर होने तक फ्राई करेंगे। फिर दाल में थोड़ा सा पानी डालेंगे। दाल ज़्यादा थिक लग रहा है। फिर उसमें हम तड़का को डाल देंगे। फिर दो मिनट तक उसे गैस में उबाल आने देंगे। हमारा dal fry हो गया है। फिर गरम-गरम हम चावल और रोटी के साथ सर्व करेंगे। अगर मेरी recipe आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसे घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, सबको पसंद आएगी।